हेलो फ्रेंड्स, मैं नीतीश, स्वागत है आपका इस चैनल में। तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? फ्रेंड्स, आप लोग अच्छे ही होंगे। तो फ्रेंड्स, चलिए हम आपको आज से एक, आज Exercise-13 यानी 13 बताएं। तो फ्रेंड्स, इसमें जो है आपको इंट्रोगेटिव, इंट्रोगेटिव सेंटेंस और इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव सेंटेंस दिया गया है, ठीक है। तो इन दोनों को मिक्स करके दिया गया है इसमें। तो हमने इससे पहले आपको यानी आपको Exercise-12 यानी 12 बता दिया है, तो उसमें आपको सिर्फ इंट्रोगेटिव सेंटेंस मिला है और इसमें आपको निगेटिव, इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव दो भी मिला है और इंट्रोगेटिव भी मिला है, तो यानी दोनों को मिक्स करके दिया गया है। तो चलिए आज हम इसमें इंट्रोगेटिव प्लस निगेटिव का structure देख लेते हैं और तब इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे जो दिया गया है कि was were plus subject plus not plus object, तो यहाँ पे जो हमने यहाँ पे देखिए एक सेंटेंस ले लिया है, ठीक है। क्या आप गरीब नहीं थे, ठीक है, क्या आप गरीब नहीं थे। तो इसका जो बनेगा क्या और वाज वेयर का प्रयोग, तो आपके अनुसार यहाँ पे वेयर लगेगा, वेयर you, और यहाँ पे देखिए सब्जेक्ट के बाद हमें क्या लगाना है, नॉट, तो यहाँ पे नॉट लगाएंगे और गरीब यानी ऑब्जेक्ट ये गरीब है तो यहाँ पे पुअर दे देंगे और व्हाट का चीज दे देंगे, तो ये बनके रेडी हो गया, ठीक है। तो अब चलिए हम अपने एक्सरसाइज पे चलते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है पहला दिया गया है उसे हम देख लेते हैं। क्या पे है यहाँ पे जो है, क्या आप अनुपस्थित थे, क्या आप अनुपस्थित थे, तो यहाँ पे जो बनेगा were you, were you absent, ठीक है, वेयर you absent, ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, वेयर you absent, मैं अनुपस्थित नहीं था, तो वेयर यहाँ पे वाज होगा क्योंकि मैं था, मैं है, तो was I not absent, was I not absent, मैं उपस्थित था, was I present, was I present. क्या आप एक किरानी थे, क्या आप एक किरानी थे, तो यहाँ पे बनेगा were you a clerk, were you a clerk. नहीं, मैं किरानी नहीं था, no, no I was not, I was not clerk, ठीक है, no I was not clerk, no I, I was not clerk.
मैं एक अफसर था, ठीक है, मैं एक अफसर था। I was a, I was an officer, I was an officer. क्या आप लोग नेता थे? क्या आप लोग नेता थे? तो यहाँ पे जो बनेगा वेयर you leaders, क्योंकि यहाँ पे आप लोग हैं, वेयर you leaders. हाँ, हम लोग नेता थे। Yes we वा, we were, yes we were leaders, yes we were leaders. क्या वे लोग किसान थे? Were, were they, were they farmers. क्या वे लोग किसान थे? Were they farmers. नहीं, वे लोग किसान नहीं थे। No they were not farmers, they were not farmers, no they were not farmers. वे लोग मजदूर थे, वे लोग मजदूर थे। They were, they were labourers, ठीक है, लेबोरियर्स, लेबोरियस नहीं, लेबोरियर्स, दे वेयर लेबोरियर्स। क्या आप पागल हैं? वेयर you, यहाँ पे हैं है, यहाँ पे अच्छे से देखिए हैं है, ठीक है, तो यहाँ पे होगा are you mad, are you mad. No I am not mad, I am not mad, no I am not mad. मैं नटखट हूँ। I am nutty, I am nutty. तुम मेहनती नहीं हो, तुम मेहनती नहीं हो, तो यहाँ पे हो जाएगा you are not laborious. आप तैयार नहीं है, आप तैयार नहीं हैं, तो you are not ready, you are not ready. क्या मैं चोर हूँ? आर यानी am I thief, am I thief. क्या वे दोषी थे? यहाँ पे फिर थे आ गया, तो यहाँ पे वे या यहाँ पे वाज लगेगा, क्योंकि वे यानी एक आदमी के बारे में कहा जा रहा है, तो वाज ही गलती, ठीक है, वाज ही गलती। आप मूर्ख और अशिक्षित हैं। You are, ठीक है, you are foolish and uneducated, you are foolish and uneducated. क्या यह गंदा है? Is it dirty, is it dirty. क्या कुर्सी नई थी?
तो यहाँ पे थी है तो was chair, was chair new, was chair new. क्या वे लोग गायक हैं, क्या वे लोग गायक हैं? तो यहाँ पे हो जाएगा are they singers, are they singers, ठीक है। तो यहाँ पे वोकेबलरी दिया गया, तो चलिए हम इसे देखते हैं। किरानी का जो क्लर्क होता है इसे क्लर्क पढ़ते हैं, यहाँ पे भी दिया गया। अफसर का ऑफिसर, नेता का लीडर्स होता है, लीडर होता है। और यहाँ पे देखिए किसान का फार्मर होता है, मजदूर का लेबोरियर होता है, पागल का मैड, नटखट का नट्टी, मेहनती का लेबोरियस, चोर का थीप, दोषी का गलती, मूर्ख का पुलिस, अशिक्षित का अनएजुकेटेड, गंदा का डर्टी, कुर्सी का चेयर, नया का न्यू, गायक का सिंगर, ठीक है। तो फ्रेंड्स मिलते हैं Exercise-14 में, तब तक के लिए बाय। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप oxford junior English ग्रामर पढ़ना चाहते हैं तो आपको इसी चैनल पे मिल जाएगा oxford junior English grammar regular मिले, जैसे रेगुलर रेगुलर आपको ट्रांसलेशन में मिलता है उसी तरह आ, कल से आपको मिल रहा है, तो आप देखते जाइए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।